सब्सक्राइब कीजी इहिंदी उर्दू चैनल को और अब्रेस कीजी इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो अब से पहले देखने के लिए hello दोस्तों एहिंदी उस्टी चैनल में आप सभी का बीजा को तो आच के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपके Android डिवाइज में Google Chrome ब्रोजर में जो है दोस्तों Send to your device notification pop-up को कैसे disable करते हैं इस वीडियो में यही सीखने वाले हैं तो इन शॉट मैं आपको बता दो Send to device notification आपको कब-कब मिलता है अगर दोस्तों आपका Android डिवाइज आप अपने PC से गुगल कर लेते हैं तो सबसे पहले आप अपने Android डिवाइज में Google computer open कीजिए Google computer open करने को टॉप राइट से में त्री डॉट जेख सकते हैं उस पे क्लिक कीजिए यहां से जो है settings को open कीजिए settings में दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं Sync and Google Services उस पर टाइब कीजिए और यहां पर आपको एक option मिल जाएगा manage sync उस पर टाइब कीजिए तो सबसे पहले आपको क्या करना है sync everything इसको जो है डिसेबल कर लेना है करने के बाद दोस्तों open tabs का option मिल जाएगा आपको जस्त आपको जिए उसको uncheck कर लेना है simple उसके पात दोस्तों आपको next time in future कभी भी send to your device का notification आपको आपके device में नहीं मिलेगा तो यह easy और simple method है दोस्तों same issue मैं भी बहुत दिनों से face कर रहा था finally मैं उसको जो हैसका solution मिल गया तो इस तरह के से send to your device notification को disable कर सकते हैं आपके device में उमीद करता है आपको short से simple से video पर send आगया हो अगर आगया हो तो like कीजे share कीजे subscribe कीजे क्योंकि दोस्तों इसी तरह के daily videos हम आपके लिए क्या तरह रहते हैं मिलते हैं next video में time to you